हेलो दोस्तों, up2Date facts की full day news पे आपका स्वागत है। सेंट्रल एशियन देश कजाकिस्तान में फ्यूल प्राइसेस को लेकर चल रहे प्रोटेस्ट जारी हैं। कजाकिस्तान के प्रेसिडेंट कासिम तोकायेव ने सिक्योरिटी फोर्सेस को यह आदेश दिए हैं कि प्रोटेस्टर्स को देखते ही गोली मार दें। रशिया और जॉइंट कंट्रीज के सिक्योरिटी फोर्सेस कजाकिस्तान पहुंच चुके हैं। कजाकिस्तान में कई सारे प्रोटेस्टर मारे भी जा चुके हैं और सबसे बड़े शहर अलमाती को काफ़ी सारा नुकसान पहुंचा है। भारत सरकार ने इंटरनेशनल पैसेंजर्स के लिए सात दिन का क्वारंटाइन कंपलसरी कर दिया है। इसी के साथ पैसेंजर्स को फ्लाइट बोर्ड करने से बहत्तर घंटे पहले आरटीपीसीआर टेस्ट करवानी होगी और इसी के साथ टेस्ट के सर्टिफिकेट को 24 घंटे पहले पहले तक एयर सुविधा पोर्टल पर अपलोड भी करना होगा। बिहार राज्य में कोविड केसेस में इजाफे के चलते स्कूल्स, कॉलेजेस और हॉस्टल्स को बंद कर दिया गया है। इसी तरह दिल्ली और कर्नाटक की सरकारों ने अपने अपने राज्यों में नाइट कर्फ्यू और वीकेंड कर्फ्यू को लागू किया है और इसी तरह पश्चिम बंगाल ने नाइट मूवमेंट को रेस्ट्रिक्ट कर दिया है। प्राइम मिनिस्टर सिक्योरिटी ब्रीच मामले की सुनवाई करते हुए आज सुप्रीम कोर्ट ने Haryana and Punjab high court के रजिस्ट्रार जनरल को पीएम के पंजाब ट्रैवल रिकॉर्ड्स को सिक्योर करने के आदेश दिए हैं। इसी के साथ सुप्रीम कोर्ट ने सेंटर और पंजाब गवर्नमेंट के इंक्वायरी पैनल पर इंक्वायरी करने से रोक लगाई है। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ICC ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स के लिए नए फील्डिंग रूल्स अनाउंस किए हैं। ICC का कहना है कि अगर स्लो ओवर रेट के चलते कोई भी टीम बीसवें ओवर के पहली बॉल को निर्धारित समय पर डिलीवर नहीं कर पाती तो बची हुई डिलीवरीज के लिए थर्टी यार्ड सर्कल से बाहर परमिटेड फील्डर्स में से एक को कम किया जाएगा। इस नियम से फील्डिंग टीम का नुकसान होगा। महाराष्ट्र सरकार ने महाराष्ट्र पुलिस के 55 साल की उम्र से ज्यादा के कर्मचारियों के लिए वर्क फ्रॉम होम के आदेश दिए हैं। ये आदेश कोरोना के खतरे के चलते दिए गए हैं। अब वर्क फ्रॉम होम पुलिस कैसे करेगी, यह महाराष्ट्र सरकार ही जाने। यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन यूजीसी ने आज कहा है कि डिजी लॉकर के थ्रू इशू किए गए डिग्री सर्टिफिकेट्स और मार्क्स कार्ड्स परफेक्टली वैलिड हैं। यूजीसी ने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन से इस डेवलपमेंट को एक्सेप्ट करने की अपील की है। DigiLocker ministry of electronics and information technology का एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है। पाकिस्तान के आयशा मलिक को पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पर अपॉइंट किया गया है। आयशा मलिक पाकिस्तान की पूरी हिस्ट्री में पहली महिला सुप्रीम कोर्ट जज हैं। External affairs secretary Sanjay Bhattacharya ने कहा है कि भारत ई पासपोर्ट पे काम कर रहा है और जल्द ही ये सुविधा सिटीजन्स को उपलब्ध की जाएगी। इसके जरिए ग्लोबल इमिग्रेशन की प्रक्रिया में आसानी होगी। दोस्तों, सूडान एक अफ्रीकी देश है। 25 अक्टूबर 2021 में यहाँ की आर्मी ने यहाँ के पीएम अब्दुल्ला हमदोक को डिपोज करके फुल कंट्री पर अपना पावर स्टैब्लिश कर लिया था। यहाँ के लोग तब से आर्मी के इस कदम के खिलाफ प्रोटेस्ट करते आ रहे हैं। अब कुछ दिन पहले पीएम अब्दुल्ला हमदोक ने रिजाइन भी कर दिया था। इसी के साथ आज ही खबर आ रही है कि अथॉरिटीज के द्वारा की गई फायरिंग में तीन प्रोटेस्टर्स की मौत भी हो गई है। कोरोना वायरस इन्फेक्शन के केसेस ग्लोबली 300 मिलियन के पार चले गए हैं। Bharat, Brazil, China, UK, US, France वगैरह हाईली इफेक्टेड कंट्रीज हैं।
यूनाइटेड किंगडम में हॉस्पिटल्स में कोविड 19 ड्यूटी के लिए हॉस्पिटल स्टाफ की कमी के कारण आर्मी की ड्यूटी कोविड 19 हॉस्पिटल्स में लगाई गई है। दोस्तों, माली एक अफ्रीकी देश है। यहाँ पर कॉलोनियल टाइम में फ्रांस रूल किया करता था। पिछले कुछ सालों में मुल्क में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के कारण फ्रांस ने अपने फौजी यहाँ पे तैनात कर रखे थे। अब फ्रांस नौ साल के बाद यहाँ से वापस जा चुका है। माली के आर्मी स्पोक्स पर्सन ने कहा है कि फ्रांस के फौज के जाने के बाद यहाँ पर रशियन फौज आ गई है। जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल का पंद्रहवां एडिशन जो कि 28 जनवरी से 1 फरवरी 2021 तक चलने वाला था, वो कोविड 19 के खतरे के चलते 5 से 14 मार्च तक पोस्टपोन किया गया है। इसमें तकरीबन दुनिया के 250 थिंकर्स, पॉलिटिशियंस और ऑथर्स भाग लेने वाले थे। जानते हैं भारत के शेयर बाजार का हाल। सेंसेक्स आज 142 पॉइंट्स बढ़कर उनसठ हज़ार सात सौ चौवालीस पे बंद हुआ और निफ्टी छियासठ पॉइंट्स बढ़कर सत्रह हज़ार आठ सौ बारह पे बंद हुआ। एमसीएक्स में सोने की कीमत प्रति 10 ग्राम सैंतालीस हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये रही और चांदी की कीमत प्रति एक किलो साठ हज़ार चार सौ चौदह रुपये रही। रुपया डॉलर के मुकाबले 11 पैसे मजबूत होकर चौहत्तर पॉइंट तीन एक पे बंद हुआ और इंटरनेशनल मार्केट में ब्रेंट क्रूड की कीमत प्रति बैरल बासी पॉइंट पाँच दो डॉलर्स रही। दोस्तों, ये थी आज की full day news. अगर आपको हमारा काम पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल को लाइक करें, share करें और subscribe करें और bell icon को ज़रूर प्रेस करें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।